हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? देखिए, आज बनाई हूँ गोभी से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। नाश्ता बनाने के लिए 400 ग्राम की गोभी लिए हैं। गोभी को इस तरीके से काट लेंगे। गोभी के इस तरीके से थोड़ा छोटे पीसेस में कर लेंगे। सारे गोभी इसी तरीके से काट लेंगे। अगर हमारी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी फ्रेंड तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, शेयर भी करिएगा। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो गई। सारे हमारी गोभी कट गई है, इसको अब अच्छे तरीके से धो लेंगे। धोने के बाद एक तपेली लिए हैं, उसमें उबाल लेंगे। ज़्यादा देर तक नहीं उबालेंगे, एक मिनट के लिए उबालेंगे। थोड़ी सी नमक डाल देंगे। इसको ढक के एक मिनट के लिए बस उबल गई है। अब इसको गैस को बंद करेंगे। अब एक चॉपर मशीन लिए हैं, उसी में सभी चीज़ों को चॉप कर लेंगे। आठ दस कली लहसुन की है, एक इंच अदरक है, दो हरी मिर्च है। आप ज़्यादा थोड़ा तीखा बनाना चाहते हैं तो ज़्यादा हरी मिर्च डालें। मैं ज़्यादा तीखा नहीं बनाऊंगी। सभी को चॉप कर लेंगे। देखिए इस तरीके से चॉप हो गई है। एक प्याज लिए हैं, प्याज को इस तरीके से टुकड़े में कर देंगे। गोभी को जो उबाल कर रखे थे उसको निकाल लेंगे। ठंडा होने पर एक चम्मच मैदा डाले हैं, एक चम्मच कॉर्नफ्लावर डाले हैं, एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस डाले हैं, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाले हैं, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाले हैं। सभी को डालकर मिक्स कर लेंगे। स्वाद के अनुसार नमक भी डाले हैं। हल्दी डालना भूल गए थे, उसको भी डालकर मिक्स कर लेंगे। गोभी को फ्राई कर लेंगे। तेल हमारी गर्म हो गई है, एक एक करके गोभी को डाल देंगे। गोभी को गोल्डन होने तक तलें। गोभी हमारी फ्राई हो गई है, अब इसको निकाल लेंगे। सभी को इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। देखिए सारे गोभी हमारी फ्राई हो गई है। अब एक कढ़ाई लिए हैं, उसमें एक चम्मच तेल डाली है। अदरक, लहसुन, मिर्ची जो चॉप करके रखे थे उसको डालकर भून लेंगे। जो प्याज काट कर कर रखे थे उसको भी डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनेगी। इस तरीके से एक बार ज़रूर बना कर देखें। एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस डाले हैं, एक चम्मच टोमेटो सॉस डाले हैं, एक चम्मच सोया सॉस डाले हैं।
आधा चम्मच विनेगर डाले हैं, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाले हैं। आप चाहे तो इससे में लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। एक चम्मच कॉर्नफ्लावर लिए हैं, उसको अच्छी तरीके से घोल लिए थे, इसको डाल देंगे। थोड़ी सी पानी भी डालेंगे, डालकर मिक्स कर लेंगे। देखिए मसाला हमारी तैयार हो गई है। चाहे तो आप भी मसाला आप डाल डाल सकते हैं, चाहे कोई सब्ज़ी भी डाल सकते हैं। हमारे पास इतनी ही सब्ज़ी थी, ज़्यादा कोई सब्ज़ी नहीं थी, तो इस तरीके से नाश्ता बनाकर तैयार किए हैं। थोड़ा सा नमक डाल दें, पहले भी गोभी में नमक डाला हुआ है। देखिए हमारी नाश्ता बनकर तैयार हो गई है, बहुत ही टेस्टी, लाजवाब। इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर खाएं। अभी गोभी का सीज़न चल रहा है, गोभी बहुत ही अच्छे मार्केट में आ रहे हैं। एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगी।
देखिए कितना बढ़िया।